अजय चुटाला को निकालने के बाद इंडियन नैशनल लोकदल में भूचाल आ गया है दिगविजय चुटाला ने आज इस मामले भी खुल कर अपनी प्रतिक्रिया दी उन्होंने हर्याना विधान सभा में विपक केनिता और अपने चाचा अभैच चुटाला का नाम भी लिया अभी तक दिगविजय सिंग चुटाला अपने चाचा का नाम लेने से गुरेज कर रहे थे आईए आपको सुनाते हैं कि आजे चुटाला के पार्टी से निसकाशन के बाद दिगविजय सिंग चुटाला ने क्या कहा इस से जादा अनफॉर्चुनेट क्या होगा कि जूट की कितनी बड़ी बुनियात खड़ी करने की कोशिश की जा रही है आज ये जूट का माउंट एवरेस्ट बनाने का काम इन लोगों ने किया जो चौधरी उम्परकाश चुटाला जी बारा तारिक तक उनके माध्यम से ये लोग ये कह रहे थे कि हम उनसे मिलके आये हैं वो कह रहे हैं कि सब कुछ ठीक हो जाएगा बारा के बाद तेरा को किसी से मिल नहीं सकते थे क्योंकि वो आपस गए हैं जेल पे और ये तो रेकॉर्ड भी कहता है वो किसी से मिले नहीं है और चौदा की सुबह जो कि आज है वो ये लेटर दिखा रहे हैं कि हमने इनको बाहर निकाल दिया तो तो ये इस इस अ क्लियर कट केस ओफ कॉनस्पिरेसी एक पार्टी के अंदर इतनी गहरी शाजश कुछ चार या पांच लोग चंडीगड में बैठ करके और एक स्क्रिप्ट लिखी जा रही है ये तो हमें कल रात को पता चल गया था मैंने आपको कुछ लोगों को तो सुचित भी किया कल रात को कि ये होने जा रहा है मेरी बात पर आप यकीन कीजिए क्योंकि उस लेटर को जब चंडीगड ऑफिस में बनाया गया तो मुझे हमारे भी सूर्सेज हैं उनने हमें ख़वर दे दी थी कि लीडर ओफ ओपोजिशन के कहने पर ये लेटर बन चुके हैं और अब ये प्रिंट हो जाएंगे और ओटोमेटेड मोर लग जाती है आजकल सिगनेचर की किसी की आवशकता नहीं पड़ती तो सिगनेचर तो पुराणे कॉपी होकर के वैसी नजरात में तो क्या आपका मानना है कि सिगनेचर फरजी है? सिगनेचर नहीं सारा ही कुछ फरजी है लेटर भी फरजी है इनकी नियत और नीती ठीक नहीं है और नियत और नीती जब किसी की व्यक्ति की ठीक नहीं होती तो फिर अंदाजमन 17 तारिक को आप देखेंगे जब लाखों लोग वहाँ जुटेंगे, जीन्द के अंदर कारेकरता जुटेंगे, वो फैसला करेंगे चौदरी अजे सिंग चुटाला जी ने बिल्कु ठीक कहा कि पारिटी का फैसला कारेकरता करेंगे नेता नहीं या व्यक्ति विशेश नहीं कर सकते और नहीं उनको करने देगे अब एक चुली पूछ रहा हूं कि 12 तारिक तक जब इनी के लोग कह रहे थे सब ठीक है या तो ये जूट बोल रहे थे या तो ये लेटर 12 तारिक से पहले चुटाला साब ने जारी किया है मगर जब 12 तारिक तक ये कह रहे थे कि सब कुछ ठीक है 13 तारिक को मिलनी सकते थे 14 तारिक को ये प्रेस कॉणफिर्स होगी तो ये लेटर कहां से आया तो क्या चैलेंज करेंगे चैलेंज क्या करने की जूरत है चैलेंज को ये कोर्ट के अंदर थोड़ी है मामला परधान तक जो फैस्वे लिए अची आपके निश्कासन का हो रहा है आप मानते हैं सारा ओम प्रकास चोटाला जी के बिना सहमती ये आरेश चौधरी एक व्यक्ति है हमारी पार्टी के सीनियर नेता हैं उनकी इज़त करते हैं उमर में बहुत बड़े हैं मगर वो बहुत गहरे शाजिश करता हैं उनकी लेंगवेज है कल रात को ये जो अजे सिंग चुटाला जी के नाम पे लेटर बढ़ा ये भी उनी के ह प्रणीती तो पार्टी के सीनियर तै करेंगे वह जो भी रनीती होगी उस पर हम उनके साथ सह्मत होंगे आप पार्टी में हम हैं हम थे और हम रहेंगे और मैं यह कहता हूं कि हम पार्टी से निकालने वाले लोग नहीं किसी को हम पार्टी के साथ जोडने वाले लोग आज आज राजनीती जरूरी जवाद जो समझने की है आज प्रयास ये हुए मुझ पर भी दुशन पर भी डरा कर दमका कर जो कुछ लोगों के नेचर हैं कि इनको दबा लिया जाए बट हम 21 सदी के नोजवान हैं और जिस पीडी के साथ हमा कदम आगे बढ़ा रहे हैं वो पीडी आज राजनीती के साथ मिल करके साकरात्मक सोक पेदा करने की है और जो अगे बढ़ेगा जो इस तरह की सोच वाला है वो कहीं ना कहीं को सोदूर चला जाएगा और ये फ्रस्टेशन है, अजे सिंग चोटाला के जो प्रेम है उनके प्रती जनता के अंदर उनके जो प्रती मो है उसको देखकर के फ्रस्टेशन है कि ये जो अपने आपको जो है ना टॉप अफ दे लाइन लीडर्स मानते थे आज सारे चंडिगड में अकेले बैठ करके प्रेस कॉंफरेंस करके ये पाता रामगर से उनके निर्देश पर वहाँ से चुनाव लड़े थे उसके बाद नौर से चुनाव लड़े वो किसी भारती जनता पार्टी के लिड़े अब मुसलिम लीक के लिए चुनाव लड़े थे वहां से इंडियन नैश्नल लोग दल के लिए लड़े होंगे जनत आप भूल गए इतनी जल्दी वो तो सिर्फ ये गिनवाने है कि मैंने उस चुनाव को जीता मैंने उसके अंदर किला फटे किया अब लोकसभा के चुनाव में जो आपका हश हुआ जो संग्रिया में हश हुआ जो जिला परिशद में मेरी मदर की कॉंसिच्वेंसी में एक जो कहते हैं एक जो ये कहते हैं कि हालात नहीं थे वहाँ पर चुनाव लड़ने के और सब लोग ये चर्चा कर रहे थे कि क्या जिला परिशद के लेवल का चुनाव आपको लड़ना चाहिए फिर भी उनकी जिद कि मैं लड़ूँगा जिस जगे से मेरी माता जी जीत करके आई साथ अजार वोट से वहीं एस वहाँ जाकर के चुनाव लड़े एक जिला परिशद का चुनाव लीडर ओव उपोजिशन का परिवार साथ अजार वोट से हार जाए हरियाना में सबसे बड़ी हार ये पार्टी को आपने मजबूत किया है हम जादा कहना नहीं चाहते मगर आज आपने सारी सीमाओं को लक्षमन रेखा को लक्षमन रेखा को लांगने का काम आज अवे सिंग चोटाला जी ने अपने बड़ी भाई पर उंगली उठा करके किया है तो फिर आज कहीं न कहीं हमें भी अपने मन की बात के अजे सिंग जी ने और उनके प्रिवार ने जो भाजपा और कॉंग्रेस के किलाब लड़ाई लड़ी है और गाउं गाउं गली जगली जाकर के लड़ाई लड़ते हैं तो उसको शायद वो नजर अंदाज कर रहे हैं और अजे सिंग चोटाला जी ने साड़े छे सो किलोमेटर की पदयात्रा की थी वो कोई अपनी छवी को बनाने के लिए नहीं की थी और मुखे मंतरी बनने के लिए नहीं की थी मुखे मंतरी चौधरी योंपरिकास चोटाला को बनाना था और कॉंग्रेस पार्टी और भुपिंदर सिंग हुड़ा के खिलाफ जो है वो पदयात्रा की थी जो भी आस्तंग संगर्ष किया उसमें एक बहुत बड़ा योगदान अजे सिंग चोटाला जी का है उसको कभी भी नज़र अंदाज करने की कोशिश ना तो कोई कर पाया है ना कोई कर पाएगा ये कुछ लोग दो, चार, पांच गिने हुए लोग, कॉंस्पिरेसी नहीं है कहने का कि मैंने पार्टी के लिए किया ये तैजनता का काम है दिखविजे चोटाला अगर ये कहे, मैं अगर गिनवाने लग जाओ तो फिर मेरे पास तो उनसे बहुत बड़ी सूची है अजे सिंग चोटाला जी का तो कहना ही क्या वो सारी सूची और उन सारी चीजों के बारे में ना जिकर किया जाए और पार्टी को कितना सहना पड़ा है उसके बारे में जिकर ना किया जाए हम साकरात्मक लोग हैं आज पार्टी से पार्टी के लोगों को निकालने की जूरत नहीं है चौधरी देविलाल की तरह बाहें फिलाकर नए लोगों को जोडने की आफशकता है और उस काम में हम निरंतर लगे हुए हैं अबे सिंग चोटाला जी शायद भूल गए उनकी यादाश कमजोर हो गई या इन लोगों ने जो साथ रहने वाले हैं इन्हों ने उनकी यादाश पर पानी फेर दिया अबे सिंग चोटाला जी को शायद याद ना हो जिस चुनाव को जीतने की वो बड़ी बड़ी हुंकार भर रहे थे आज मीडिया के सामने उस चुनाव में डोर टू डोर तकरीबन ग्यारा गाओं में तो मैं गुमा हूँ और 10% जो बची हुए है वो सिर्फ इस बात के लिए बची हुई है कि हम चौधरी उंपरकाश चोटाला जी का जो निर्देश होगा उसको मानेंगे अब वो स्पस्ट हो गया कि चौधरी उंपरकाश चोटाला जी को भी सूपर सीड करने का काम लीडर ओफ ऑपोजिशन ने कर दिया पारिटी को हाई जैक करने के लिए तो अब तो तैह है कि वो 10% लोग भी 17 तारिक को इंडियन नेशनल लोगदल पूरी पाइटी वहाँ आ जाएगी और 17 को इंडियन मीटिंग बुलाईए आप देख ले ना दूद का दूद और पाणी का पाणी हो जाएगा कौन कहा है कौन कहा है दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें शेयर करें और इस पूरे जगडे में अपनी राय भी कमेंट बुक्स में जरूर लिखें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकोन को दबा ले ताकि हमारे हर एक नए वीडियो की जानकरी सबसे पहले आ